अशोका द ग्रेट, महान अशोक, सम्राट अशोक के नाम से विभूषित, जो अखंड भारत के हम कह सकते हैं कि पहले सम्राट थे, जिनका राज्य अखंड भारत की परिकल्पना करता है। भारत के साथ साथ पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, म्यांमार और दक्षिण तक जिसका राज्य फैला हो, उस सम्राट अशोक पर एक ऐसी टिप्पणी की गई है जिससे राजनीतिक भूचाल खड़ा हो गया है। नमस्कार, Bihar Tak में आपका स्वागत है। सम्राट अशोक के बारे में जहां तक मुझे जानकारी है, सब लोग उन्हें महान मानते रहे हैं। एक महान सम्राट के रूप में उनका चित्रण इतिहासों में मिलता है हमें, सिवाय एक के कि उन्होंने अपने निन्यानवे भाइयों की हत्या कर सम्राट की गद्दी पाई थी। उसके बाद कलिंगा युद्ध होता है और कलिंगा युद्ध के बाद उनका हृदय परिवर्तन होता है और उन्होंने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए जो कुछ भी किया वो सर्वविदित है। तो कहीं से भी कोई आलोचना या विवाद की बात सामने नहीं आती है। लेकिन एक व्यक्ति हैं जो कि रिटायर्ड आईएएस हैं और वरिष्ठ नाटककार भी हैं, दया प्रकाश सिन्हा, जिनको सम्राट अशोक पर नाटक लिखने के लिए पद्मश्री का पुरस्कार भी दिया गया। उन्होंने हाल ही में कुछ ऐसे बयान दिए अपने इंटरव्यू के जरिए जिसमें उन्होंने कहा, कहा ही नहीं बल्कि सम्राट अशोक की तुलना औरंगजेब से कर दी। अब सोचिए औरंगजेब का क्या इमेज है हमारे मन में और सम्राट अशोक का क्या है, दोनों की तुलना करना कहां तक उचित है। उन्होंने यही, ये भी यही नहीं कहा, उन्होंने कहा कि सम्राट अशोक क्रूर थे, कामुक थे, बदसूरत थे। अब तक जितनी भी हमने देखी है, चाहे वो इतिहास के पुस्तकों की बात हो जो उनका चित्रण होता है, या फिर फिल्म का मामला हो, या कहीं भी, उनको हमेशा से ही सुंदर दिखाया गया है सम्राट अशोक को। किसी भी इतिहासकार ने यह नहीं लिखा है कि सम्राट अशोक बदसूरत थे। इन्होंने ये बात कही। अब इस बात को लेकर बिहार में राजनीतिक बवंडर शुरू हो गया है। इसकी वजह क्या है ये भी जान लीजिए।
विकिपीडिया में दया प्रकाश सिन्हा ने अपने विकिपीडिया में जो अपने बारे में परिचय दिया है, उसमें एक तो उन्होंने लिखा है कि वो रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर हैं, सत्तासी वर्ष के हैं वो, और Indian Council for Cultural Relationship के उपाध्यक्ष हैं। साथ ही उन्होंने ये भी लिखा है कि वो बीजेपी के कल्चरल सेल के संयोजक भी हैं। हालांकि हम इसकी पुष्टि नहीं कर रहे हैं क्योंकि बीजेपी की तरफ से या हमने भी जो भी प्रयास किए कि अभी के मौजूदा जो संगठन में कोई दया प्रकाश सिन्हा नाम का व्यक्ति है कि नहीं, इसको लेकर बीजेपी के बिहार के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने कहा कि ऐसा कोई व्यक्ति किसी भी बीजेपी के किसी भी पदाधिकारी के रूप में कार्यरत मौजूद नहीं है। लेकिन JDU की तरफ से JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने सीधा सवाल उठाया है और कहा है कि बीजेपी दयानंद दया प्रकाश सिन्हा पर कार्रवाई करे। उन्होंने ये भी कहा, बल्कि मांग की है राष्ट्रपति से, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से कि उनको जो पुरस्कार दिया गया है पद्मश्री का, वो भी वापस लिया जाए। यही नहीं, बीजेपी की तरफ से जो बीजेपी के नेता हैं और बिहार सरकार में पंचायती राज मंत्री हैं सम्राट चौधरी ने, उन्होंने भी कड़ी आलोचना की है इस बयान का और उन्होंने कहा कि जो अखंड भारत का जो स्वरूप जो सम्राट अशोक ने दिया, सम्राट अशोक का जो स्तंभ है, जो हमारा प्रतीक चिन्ह है हमारे देश का, उनके प्रति इस तरह की भावना रखना, इस तरह का बयान देना, ये कहीं से भी माफी लायक नहीं है। और इस पर हालांकि कार्रवाई की बात तो नहीं करते हैं, लेकिन JDU की तरफ से लगातार इस तरह की मांग उठ, उठ रही है कि इन पर कार्रवाई किया जाए, इनके पुरस्कारों को लिया जाए। JDU के जो संसदीय बोर्ड के चेयरमैन हैं upendra kushwaha, उन्होंने भी इस बात को मजबूती से उठाया है। और ये बात जो ही चर्चा में आई है कि दया प्रकाश सिन्हा ने इस तरह की टिप्पणी सम्राट अशोक पर की है। सम्राट अशोक ये समझ लीजिए केवल बिहार के ही नहीं है, पूरे देश के, अखंड भारत के वो सम्राट थे। चूंकि बिहार से उनका सीधा संबंध है और पाटलिपुत्र उनका जन्मस्थली है, तो ऐसे में यहां पर इस विवाद को ज्यादा जोर पकड़ने की आशंका है। खासतौर पर राजनीतिक रूप से देखें तो कई संगठनों ने तेरह जनवरी को, यानी कि कल, दया प्रकाश सिन्हा के खिलाफ प्रदर्शन करने, उनका पुतला फूकने का भी निर्णय किया है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि इस तरह का बयान देना कहीं से भी उचित नहीं है और दया प्रकाश सिन्हा काफी पढ़े लिखे विद्वान व्यक्ति हैं और उन्होंने इस तरह का बयान दिया है, वो भी सम्राट अशोक के बारे में, जिसका प्रतीक चिन्ह हमारा देश इस्तेमाल करता है। तो इस तरह से ये उस प्रतीक चिन्ह का भी अपमान हुआ। तो इन सब बातों का ध्यान रखते हुए इस विवाद को जल्द से जल्द निपटाने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि उत्तर प्रदेश में भी चुनाव है और वैसे भी जो चुनावी गणित होता है उसमें मौर्य साम्राज्य जो है उसको कुशवाहा जाति से जोड़ के देखा जाता है। उत्तर प्रदेश में भी कुशवाहा जाति की अच्छी खासी संख्या है और बीजेपी के वो वोटर रहे हैं। अगर इस तरह से अगर बीजेपी के वो पदाधिकारी हैं, कल्चरल सेल के संयोजक हैं और उन पर कार्रवाई नहीं होती है तो निश्चित रूप से इसका नुकसान बीजेपी को उत्तर प्रदेश में भी उठाना पड़ सकता है और बिहार में भी इसका नुकसान हो सकता है। हालांकि यहाँ के जो एनडीए के जो नेता हैं, खासतौर पर जो कुशवाहा जाति के नेता हैं, वो लगातार इस उनके उस बयान का विरोध कर रहे हैं। तो निश्चित तौर पर इस पर ध्यान देने की जरूरत है, खासतौर पर बीजेपी नेतृत्व को। हालांकि बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि मैं लगातार प्रयास कर रहा हूं कि दया प्रकाश सिन्हा बीजेपी में किसी पोस्ट पर है कि नहीं, लेकिन अभी तक कोई जानकारी नहीं मिल पाई है। इस तरह का इस नाम का कोई व्यक्ति बीजेपी के कल्चरल सेल में नहीं है। तो सवाल यह उठता है कि आखिर सम्राट अशोक पर इस तरह की टिप्पणी देने का अधिकार, भले ही बड़े विद्वान हैं दया प्रकाश सिन्हा, वरिष्ठ नाटककार भी हैं, लेकिन यह अधिकार उन्हें उन्हों, उन्हें किसने दिया, सवाल ये उठता है। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।